वंदे मातरम साथियों, आज के इस लाइव सेशन में हम Assistant Professor जो राजस्थान अध्ययन पेपर थर्ड के हमारी फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है उसका पेपर नंबर तीन, जिसमें हमारे Maldev मारवाड़ के शासक राव Chandersain और Maharana Pratap, ये तीन शासकों से संबंधित अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ये टॉपिक हमारे सिलेबस का था, इन पे चर्चा करेंगे, विस्तार से व्याख्या करेंगे। राजस्थान की कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो उसके लिए ये अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा, चाहे कोई भी प्रतियोगी परीक्षा दे रहे हैं। Assistant Professor तो सिलेबस अकॉर्डिंग चल ही रहे हैं, पर राजस्थान के हर कंपटीशन में ये टॉपिक आते हैं, तो इनको आप अच्छी तरीके से करें। आप अभ्यर्थियों के कुछ के लगातार ये सवाल भी आ रहे थे कि ये जो फ्री टेस्ट सीरीज हमने स्टार्ट कर रखी है, इससे पहले ऐप पे कैसे दें। कई अभ्यर्थियों को लगातार पता ही नहीं चल पा रहा है, इतने यानी हमारा तीसरा टेस्ट ये हो गया है आज, तो भी नहीं चल पा रहा कि कैसे हम क्या करें, टेस्ट दें। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आप टेस्ट कैसे दें। पीछे जो टेस्ट होंगे वो भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, आगे वाले भी कर सकते हैं, यानी फ्री टेस्ट, फ्री वाला सेक्शन है वो कैसे हम करें। तो सबसे पहले तो आपको देखना है साथियों, एक मिनट कि हम इसको देखें कि हमारा जो ये है ऐप, सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे जाके और प्ले स्टोर पे जाके Vidyashree Manthan नाम से सर्च करेंगे, विद्याश्री।
हेलो, हाँ जी, अब देखिए यहाँ ध्यान रखना है कि प्ले स्टोर से अपने को इसको डाउनलोड करना है। ये हमारा लोगो है। डाउनलोड करने के बाद होम पे आएंगे, ये थ्री लाइन इन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे सामने सेक्शन आएगा। इसमें ये फ्री टेस्ट ऑप्शन है, इस पे क्लिक करते ही आपका टेस्ट खुल जाएगा और आप टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। पीछे वाले भी कर सकते हैं, अभी वाले भी कर सकते हैं। ये अपने को ध्यान रखना है। अब क्लियर हो गया होगा सभी के, ठीक है। इसके बाद में आगे अपने चलते हैं। इसके बाद हम अपने जो ये व्याख्या देखते हैं कि निम्नलिखित में से Maharana Pratap के दरबारी विद्वान कौन थे? चक्रपाणि मिश्र था, जीवधर था, एक व दो दोनों थे, कन्हैयालाल सेठिया था। इन जो हमारे Maharana Pratap है इनके दरबारी, हाँ जी आवाज की दिक्कत आ रही है थोड़ी, अभी प्रॉपर आएगी, अब सही कर दी है हमने। अब देखिए Maharana Pratap के दरबारी विद्वान कौन थे? चक्रपाणि, जीवधर, एक व दो दोनों, कन्हैयालाल सेठिया, तो ये है। तो यहाँ अपने को ध्यान रखना है कि चक्रपाणि, चक्रपाणि है, इनकी प्रसिद्ध रचना है जो ras में पूछी गई है, विश्ववल्लभ, और भी इनकी बहुत सी रचनाएं हैं, मुहूर्तमाला है, है ना। जीवधर भी इनकी प्रसिद्ध दरबारी विद्वान थे, यानी एक और दो दोनों थे Maharana Pratap के, ये अपने को ध्यान रखना है। कन्हैयालाल सेठिया है, इनके जन्म सुजानगढ़ चूरू में हुआ था, ये बहुत बाद के हमारे विद्वान हैं, सुजानगढ़ चूरू में जन्म हुआ और इन्होंने क्या है पाथल व पीथल रचना लिखी, और ये पाथल और पीथल कविता है ये क्या है कि Maharana Pratap और पृथ्वीराज राठौड़ से संबंधित है, ये अपने को ध्यान रख लेना है साथियों। तो यहाँ हमारा उत्तर नंबर क्या रहेगा? यहाँ हमारा उत्तर नंबर होगा मित्रों, वो हमारा होगा तीन नंबर, यानी एक और दो दोनों। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हल्दीघाटी युद्ध के समय, कौन से युद्ध के समय? हल्दीघाटी युद्ध के समय मुगल सेना ने युद्धाभ्यास किस दुर्ग में किया? हल्दीघाटी युद्ध होता है, अपने को पता है कि हल्दीघाटी का युद्ध है ये 18 जून 1576 को किसके बीच में हुआ था? ये 18 जून 1576 को ये हल्दीघाटी का जो युद्ध है मित्रों, ये Maharana Pratap, Maharana Pratap और कौन थे? और थे अकबर, इनके बीच में, इनकी सेनाओं के बीच में हुआ था। यहाँ Maharana Pratap के सैनिक सेनापति थे वो हकीम खां सूर थे, हकीम खां सूर ये Maharana Pratap के सेनापति है, तथा अकबर के सेनापति कौन थे? मान सिंह थे। यानी एक मुगल बादशाह के एक हिंदू सेनापति थे और एक हिंदू शासक के एक मुस्लिम सेनापति थे, बड़ा सहयोग था इसमें। तो यहाँ क्या है कि जब ये युद्ध होता है तो मैगजीन का किला कहाँ पे है? मैगजीन का किला है अजमेर में। मैगजीन का किला कहाँ पे है मित्रों? मैगजीन का किला है अजमेर में। और यहाँ अपने को ध्यान रखना है कि यहाँ इस युद्ध की रणनीति बनी, यानी हल्दीघाटी युद्ध है, इसको किस तरह से करना है, कैसे करना है, ये रणनीति जो बनी थी इस पूरे युद्ध की, वो कौन से युद्ध में, कौन से किले में बनी थी? मैगजीन दुर्ग में बनी थी। मांडलगढ़ किलवाड़ा किला कहाँ पे है? मांडलगढ़ है भीलवाड़ा में। और मांडलगढ़ भीलवाड़ा में क्या किया था साथियों? मांडलगढ़ भीलवाड़ा में मुगल सेना ने युद्धाभ्यास किया था। लगभग एक माह तक मुगल सेना यहाँ रुकी थी। कहे कि अजमेर मैगजीन से प्रस्थान करने के बाद लगभग एक माह तक यहाँ रुकी है और इसने यहाँ पे युद्धाभ्यास किया है। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो हमारा क्या रहेगा कि हल्दीघाटी युद्ध से पहले मुगल सेना ने क्या किया था? हल्दीघाटी युद्ध से पहले मुगल सेना ने युद्धाभ्यास किस दुर्ग में किया था? तो वो मांडलगढ़ किला था, मांडलगढ़ दुर्ग था भीलवाड़ा में, वहां पे किया था साथियों। ये अपने को ध्यान रख लेना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, हल्दीघाटी युद्ध कब लड़ा गया? ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसका उत्तर के अगले 18 जून 1576 को। हल्दीघाटी कहां पे है? तो ये राजसमंद जिले में है। हल्दीघाटी स्थान कहां पे है? राजसमंद जिले में है। ये अपने को ध्यान रखना है। यहाँ पे ये युद्ध होता है, विश्व प्रसिद्ध युद्ध हल्दीघाटी युद्ध। और एक और ध्यान रखना है कि हमारे इतिहासकार है डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा।
डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा हमारे राजस्थान के प्रसिद्ध इतिहासकार हैं। और इन गोपीनाथ शर्मा के अनुसार क्या था साथियों कि गोपीनाथ शर्मा के अनुसार ये युद्ध 21 जून 1576 को हुआ था। देखिए सारे इतिहासकार, अधिकांश इतिहासकार क्या मानते हैं, 18 जून मानते हैं। दोनों कभी ऑप्शन में एक साथ नहीं आए, हालांकि अलग-अलग दोनों आए हैं। पर अगर गोपीनाथ शर्मा के अनुसार ये हल्दीघाटी युद्ध कब हुआ ये आ जाए तो ये अपने को ध्यान रखना है कि इन्होंने 21 जून इसकी डेट बताई है, बाकी सारे 18 जून बताते हैं। इस पे विशेष गौर करेंगे मित्रों, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अकबर ने Maharana Pratap को समझाने के लिए पहले संदेशवाहक के रूप में किसे भेजा? अकबर है ये Maharana Pratap को समझाने के लिए संदेशवाहक भेजते हैं। संदेशवाहक इन्होंने कितने भेजे हैं? इन्होंने टोटल 4 संदेशवाहक भेजे हैं। कितने भेजे हैं? 4 संदेशवाहक इन्होंने भेजे हैं। 4 कौन थे? एक थे जलाल खां कोरची, ठीक है, दूसरे थे मानसिंह प्रथम, तीसरे थे भगवंत दास, चौथे थे टोडरमल। ये अपने को ध्यान रखना है। क्या है कि इन्होंने इनको समझाने के लिए भेजा है। वो किस किस को भेजा है? जलाल खां कोरची को भेजा है सबसे पहले। जलाल खां कोरची कब आते हैं? ये जलाल खां कोरची आते हैं नवंबर, नवंबर 1573 में ये जलाल खां कोरची आते हैं, सबसे पहले आते हैं। इनका क्या है, थोड़ा सा अपने को क्रमानुसार ध्यान रखना है, क्रम ध्यान रखना है। सबसे पहले ये आए हैं, 2 नंबर पर ये आए हैं, 3 पे ये आए हैं और 4 पे ये आए। तो ये क्या है कि ये बार-बार पूछे जाते हैं इनका क्रमानुसार, तो ये अपने को ध्यान रखना है कि क्रमानुसार पूछा जाए तो ये अपने इस पर विशेष गौर करेंगे। क्या करेंगे? विशेष गौर करेंगे। ये जून 1574 में आते हैं और इसके बाद में ये आते हैं सितंबर 1574 को, और ये कब आते हैं? दिसंबर 1574 को। ठीक है, ये भी आप पर थोड़ा सा आइडिया रख लेना कि कब कब कैसे कैसे आए हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, Maharana Pratap की छतरी कहाँ है? हल्दीघाटी युद्ध। हल्दीघाटी तो क्या है कि अपने को ध्यान रखना है राजसमंद में है, और यहाँ प्रसिद्ध युद्ध हुआ था इनका Maharana Pratap और अकबर के बीच में, और इसको क्या कहा जाता है? मेवाड़ की थर्मोपोली कहा जाता है। उपनाम है इसका मेवाड़ की थर्मोपोली। किसका? हल्दी घाटी का। किसने कहा है? कर्नल जेम्स टोड ने कहा है। कर्नल जेम्स टोड हैं, ये इसको क्या कहते हैं? मेवाड़ की थर्मोपोली कहते हैं। बलीचा कहां पे है? उदयपुर में। बलीचा है उदयपुर में। और यहां बलीचा में क्या है साथियों? यहां बलीचा में चेतक की छतरी है। Maharana Pratap का जो क्या था, घोड़ा था चेतक, इस चेतक की छतरी है, ये कहां पे है? बलीचा में। बाडोली कहां है? बाडोली है उदयपुर में। और यहां Maharana Pratap की आठ खंभों की छतरी है। आठ खंभों की छतरी किसकी है ये छतरी? ये Maharana Pratap की है, ये अपने को ध्यान रख लेना है। और अपने को ये भी ध्यान रखना है साथियों, यह एक केजड़ बांध है, इस केजड़ बांध के किनारे है। कौन से केजड़ बांध है? केजड़ बांध के किनारे, बांध के किनारे स्थित। तो ये केजड़ बांध के किनारे स्थित हैं, इस पे हमें ध्यान रखना है, इस पे हमें गौर करना है मित्रों। चावंड कहाँ है? चावंड भी उदयपुर में है। उदयपुर एक तो ये Maharana Pratap की राजधानी थी, Maharana Pratap ने अपनी राजधानी बनाया इसको। दूसरा 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को, 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को प्रताप की मृत्यु, प्रताप की जो मृत्यु होती है मित्रों, वो कहां पे हुई? चावंड में हुई थी। 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को प्रताप की मृत्यु होती है, वो चावंड में ही होती है, ये ध्यान रखेंगे। हालांकि इनका दाह संस्कार है चावंड से डेढ़ किलोमीटर दूर बाडोली स्थान है, यहाँ पे किया गया, जहां इनकी आठ खंभों की छतरी बनी हुई है। अगला क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना होगा कि Maharana Pratap व अकबर के मध्य संघर्ष से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य है? यानी Maharana Pratap और अकबर के नीचे कथन दिए गए हैं, इनमें कौन से कथन सत्य है? अकबर ने प्रताप के सौतेले भाई जगमाल को प्रलोभित करके और जहाजपुर, जहाजपुर कहाँ है? भीलवाड़ा में है, जहाजपुर की जागीर प्रदान किए थे। अब देखिए प्रताप ने, क्योंकि एक बार राजमहलों की रक्तहीन क्रांति कहा जाता है, गोगुंदा में जब 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को होली के दिन उदय सिंह की मृत्यु होती है, तो उदय सिंह के अपना उत्तराधिकारी जगमाल को घोषित करके जाता है।
और जगमाल सिंहासन पर बैठ जाता है, पर दाह संस्कार करके वापस जब लौटते हैं मेवाड़ के सरदार तो वो जगमाल को उतार देते हैं और Maharana Pratap को बैठा देते हैं। इसमें कोई वैसे युद्ध वगैरह नहीं हुआ, ये सीधा ही मान गया था पर नाराज हो गया था। तो इसको राजमहलों की रक्तहीन क्रांति कहा जाता है। उसके बाद ये नाराज होकर किसके पास चला गया? अकबर के, और अकबर ने इसको जहाजपुर की जागीर दे दी ताकि ये हिले नहीं कहीं, अकबर के पास ही रहे। तो ये पहला कथन है, सही है। मानसिंह के चले जाने के बाद प्रताप ने गोविंद गोगुंदा को पुनः हस्तगत किया। अब यहां ध्यान रखना है कि मानसिंह के चले जाने के बाद का मतलब क्या है कि हल्दीघाटी युद्ध के बाद, कौन से युद्ध के बाद? हल्दीघाटी युद्ध के बाद, क्योंकि मानसिंह हल्दीघाटी युद्ध के बाद गोगुंदा है, गोगुंदा पे अधिकार किया है और फिर वो वापस चला गया, तो प्रताप ने पुनः गोगुंदा पर अधिकार कर लिया। ये सही है, बिल्कुल दोबारा किया था। राणा प्रताप को पकड़ने के लिए अंतिम असफल प्रयास पंद्रह सौ चौरासी पिचासी में छोड़ा गया, यानी छोड़ा गया या कह दें अंतिम असफल प्रयास किया गया, ये कहें तो ज्यादा सही रहेगा। अंतिम प्रयास किया गया जब जगन्नाथ कछवा को एक बड़ी सैन्य टुकड़ी के साथ भेजा गया। अब देखिए जगन्नाथ कछवा है, इसको भेजा गया था कब? पांच दिसंबर पंद्रह सौ चौरासी को ये वहां से रवाना हुआ था। पर ये अभियान भी क्या रहा था, असफल रहा था, पर बात सही है कि भेजा गया था। राणा प्रताप ने ईडर के नारायण दास को अकबर के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए उकसाया था। ये देखिए ईडर कह कि जैसे अपने कहें कि मेवाड़, जैसे ये मेवाड़ है, ये मान लीजिए कि मेवाड़ है, तो मेवाड़ के इधर क्या लगता था? मालवा, यहां छोटा सा ईडर लगता था और इधर था गुजरात, ठीक है, और इधर सिरोही, फिर इधर मारवाड़, इधर अकबर वाला हिस्सा, ऐसे था। तो इसने ईडर के नारायण दास को अकबर के विरुद्ध विद्रोह के लिए उकसाया था। किसने? ये प्रताप ने बिल्कुल ये उकसाया था। यानी चारों के चारों कथन क्या है इसमें सही है मित्रों। तो हमारा उत्तर नंबर क्या हो जाएगा? उक्त सभी हो जाएगा। क्या सारे के सारे कथन है वो सही है, ये अपने को दिखाना है। कमेंट शुरू करना। हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखेंगे। Maharana Pratap ने चावंड को अपनी राजधानी बनाया जो मेवाड़ की राजधानी रही। अब देखिए Maharana Pratap है, ये चावंड को अपनी राजधानी बनाते हैं जो मेवाड़ की राजधानी रही। पंद्रह सौ पिचासी में, पंद्रह सौ बयासी में, सोलह सौ तेरह में या सोलह सौ तेरह, ये देखिए थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, इसको आप नीचे वाले को कर लो, क्या कर लें, इसको सोलह सौ तेरह नहीं करके सोलह सौ पंद्रह कर लो, ठीक है। अब उत्तर दे दो आप, अब आप साथी लोग उत्तर दे दो इसका कि कब कब किया था ये बता देंगे बहुत ही। हाँ जी, अब देखो यहां क्या है कि Maharana Pratap ने चावंड को राजधानी बनाया है पंद्रह सौ पिचासी में। हमारा उत्तर क्या रहेगा? पंद्रह सौ पिचासी में। अब देखिए यहां थोड़ा सा आप देखेंगे कि मेवाड़ की राजधानी, राजधानी कौन सी बनी थी? चावंड। चावंड कब बनी थी? तो यहां ये ध्यान रखना है कि पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में बनी, ईस्वी में। किसके काल में बनी? Maharana Pratap के काल में, यानी Maharana Pratap ने इसको बनाया, ये ध्यान रखेंगे। और इधर हम देखें कि ये सोलह सौ पंद्रह तक रही है। Maharana Pratap की मृत्यु तो पंद्रह सौ सत्तानवे में हो गई, हमने लिखा अभी थोड़ी देर पहले। तो यहां ध्यान रखना है कि अमर सिंह, अमर सिंह फर्स्ट के काल में, काल तक, यानी सोलह सौ पंद्रह तक अमर सिंह फर्स्ट के काल तक ये मेवाड़ की राजधानी रही, ये अपने को ध्यान रख लेना है। अगला क्वेश्चन, गिरी सामेल का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? अब देखिए गिरी सामेल का युद्ध है मित्रों, हम सभी को पता है कि गिरी सामेल है ये पाली जिले में है। कहां पे है? पाली में है। एक तो ये ध्यान रखना है। दूसरा क्या है कि दूसरा जो ये युद्ध था ये किसके बीच में हुआ था? ये Maldev, Maldev कहां का राजा था? मारवाड़ का शासक, मारवाड़ का शासक। और शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी है ये भारत का उस समय सुल्तान था, इसके बीच में हुआ था। और कब हुआ था? तो ये युद्ध हुआ था पंद्रह सौ चवालीस में। और अगर हम डेट लिखना चाहें तो ये कहें पांच जनवरी पंद्रह सौ चवालीस, पांच जनवरी पंद्रह सौ चवालीस को। और यहां एक विशेष बात ध्यान रखेंगे साथियों कि यहां Maldev के प्रसिद्ध सेनापति, Maldev के प्रसिद्ध सेनापति हैं वो थे जेता व कुंपा। जेता व कुंपा है ये शहीद हुए थे। ये दोनों क्या हुए हैं? शहीद हुए हैं। और Maldev की छोटी सी सेना थी जिसने क्या है कि शेरशाह सूरी को बड़ी ही मुश्किल से जीतने दिया। इसलिए इस जीत के बाद शेरशाह सूरी कहता है कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए, क्योंकि बाजरा क्या होता था, होता था मारवाड़ में, पर थोड़ी मात्रा में होता था, कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। ये भी कथन पूछा जाता है कि किस युद्ध के बाद कहा, तो गिरी सामिल के युद्ध के बाद कहा। किसने कहा? शेरशाह सूरी ने कहा। क्यों कहा? क्योंकि बड़ी ही मुश्किल से वो Maldev की छोटी सी सेना से जीता था, क्योंकि इसमें बड़ी वीरता का प्रदर्शन किया था Maldev के सेनापति जेता व कुंपा ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे मित्रों, राठौड़ शासक जो बावन युद्धों के नायक बावन युद्धों के नायक, अट्ठावन परगनों के रूप में प्रतिष्ठित माना गया है। यानी देखिए, बावन युद्धों का विजेता किसको कहा जाता है? बावन युद्धों का विजेता कहा जाता है राव Maldev को। किसको कहते हैं? राव Maldev को कहते हैं। और राव Maldev है साथियों, ये अपने को ध्यान रखना है कि राव Maldev है, ये 1531 से पंद्रह तक मारवाड़ के शासक रहते हैं और इन्हें मारवाड़ में सर्वाधिक दुर्ग बनाने का श्रेय दिया जाता है। देखिए, राजस्थान में तो सबसे अधिक दुर्ग बनाने का श्रेय है वो किसको दिया जाता है? बनाने का श्रेय। और राजस्थान में सबसे अधिक दुर्ग बनाने का श्रेय महाराणा कुंभा को दिया जाता है। राजस्थान स्थापत्य कला का जनक महाराणा कुंभा को कहा जाता है। और श्यामल दास की एक रचना है वीर विनोद, उसमें उन्होंने लिखा है कि मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण कुंभा ने करवाया था और Maldev ने यहाँ सबसे ज्यादा करवाया। और यहाँ स्थापत्य कला के कारण इनको मारवाड़ का शाहजहां कहा जाता है। मारवाड़ का शाहजहां स्थापत्य कला के विकास के कारण, क्योंकि शाहजहां के काल में बहुत सी इमारतें बनी थी और शाहजहां का मुगल कला में स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहलाता है। वैसे ही मारवाड़ में Maldev का काल क्या कहलाता है? स्वर्ण काल कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे साथियों, पाहेबा अथवा साहिबा का युद्ध कब लड़ा गया? कब लड़ा गया ये अपने को ध्यान रखना है। पाहेबा अथवा साहिबा का युद्ध किसके बीच में हुआ था? ये Maldev कहाँ के शासक है? Maldev शासक है मारवाड़ के। और इसमें राव जेतसी, राव जेतसी कहाँ के शासक थे? राव जेतसी थे बीकानेर के। इनके बीच में हुआ था साथियों, इनके बीच में ये युद्ध हुआ। और ये युद्ध कब हुआ? 1540 में, 1544 में, 41 में या 1570 में? कब होता है साथियों? आप सभी मित्रों के उत्तर है बड़े अच्छी तरह से आ रहा है, 1541 में होता है। और इसमें क्या है कि राव Maldev तो क्या है, विजेता है, जीता है ये, ठीक है। और यहां ये ध्यान रखना है कि राव जेतसी है ये युद्ध स्थल पर मारा गया, युद्ध स्थल पर मारा गया, यानी बीकानेर का वह शासक जो युद्ध स्थल पे मारा गया था वो कौन था? राव जेतसी था। और कौन से युद्ध में मारा गया था? तो पाहेबा अथवा साहेबा के युद्ध में मारा गया था। ये आप अच्छी तरह से ध्यान रख लेंगे साथियों, अच्छी तरह से गौर करेंगे। अगला क्वेश्चन, हरमाड़ा के युद्ध से संबंधित सत्य कथन नहीं है। हरमाड़ा का युद्ध है उससे सत्य कथन नहीं है, यानी असत्य कथन बताना है। यह युद्ध पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में वेश्या रंग राय के कारण लड़ा गया। इस युद्ध में मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह का सहयोग जयपुर के शासक जयसिंह ने किया।
अब देखिए यह युद्ध पंद्रह सौ सत्तावन में वेश्या रंगराय को लेकर लड़ा गया, सही है। इस युद्ध में मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह का सहयोग जयपुर के शासक जयसिंह ने किया, ये ध्यान रखना है। ये मेड़ता के थे, मेड़ता के जयसिंह राठौड़ थे, उन्होंने किया था, ये अपने को ध्यान रखना है। तो ये गलत हो गया। इस युद्ध में अजमेर के सूबेदार का सहयोग मारवाड़ के Maldev राठौड़ ने किया था। अजमेर के सूबेदार, अजमेर के सूबेदार कौन थे? अजमेर के सूबेदार थे हाजी खां। ये युद्ध मेनली क्या है, हाजी खां और किसके बीच में लड़ा गया था? उदय सिंह के बीच में लड़ा गया था। तो इसका Maldev राठौड़ ने किया था सहयोग, ये सही है। अब इसमें क्या है, सत्य नहीं है। सत्य कौन सा नहीं है? सत्य दो नंबर नहीं है, तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा मित्रों? हमारा उत्तर है वो दो नंबर हो जाएगा, ये अपने को ध्यान रखना है। हाँ जी, एक कह रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर सात का सोलह सौ पंद्रह नहीं रहेगा क्या? क्वेश्चन नंबर सात दोबारा देखो एक बार कि Maharana Pratap ने, कौन? Maharana Pratap ने, अब Maharana Pratap है ये कब शासक रहे हैं? पंद्रह सौ बहत्तर से लेकर पंद्रह सौ सत्तानवे तक रहे हैं, ठीक है। तो सोलह सौ पंद्रह कैसे होगा? अपनी राजधानी बनाया Maharana Pratap ने। चावंड को कब राजधानी बनाया? Maharana Pratap ने चावंड को राजधानी बनाया है पंद्रह सौ पचासी में। Maharana Pratap ने कब बनाया ये पूछा है। सोलह सौ पंद्रह में तो हटी है, अमर सिंह द्वितीय के समय काल में, अमर सिंह फर्स्ट के काल में ये तो हटी है, ये आप ध्यान रखें, ठीक है। क्लियर है क्या? अभी अपने आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ ये देखिए काफी अच्छा क्वेश्चन है, ये पिछला आपने देख लिया। अगला बारह नंबर, मान रखे तो पीव तजे, मान रखे तो पीव तजे, पीव तजे पीव रखे तजमान, दोए गेंद न बंधी एकण खम्बे ठान। उपरोक्त कथन निम्न में से संबंध है Maldev से, लालबाई से, उमादे से, कनकाबाई से। अब देखिए Maldev तो कौन है? Maldev तो मारवाड़ का शासक है, पंद्रह सौ इकतीस से पंद्रह सौ बासठ तक रहता है, ये अपने को ध्यान रखना है। नंबर एक बात। नंबर दो क्या है कि लालबाई कौन है? Maldev की पुत्री है, Maldev की पुत्री। और इस Maldev की पुत्री का विवाह मैं, मैं सीधा बता देता हूं, Maldev ने अपनी पुत्री इसका लालबाई का विवाह किससे किया था? शेरशाह सूरी के पुत्र इस्लाम शाह सूर से किया था। ये कौन है? ये रूठी रानी, रूठी रानी के नाम से इतिहास में प्रसिद्ध है। कौन है? उमादे। ये Maldev की रानी थी, Maldev की पत्नी थी और विवाह के पहले दिन ही अपने पति से रूठ गई थी, ठीक है। और कनकाबाई कौन थी? ये थी Maldev की पुत्री।
Maldev की पुत्री, ये अपने को ध्यान रखना है, ये इसको लिख लीजिए, Maldev की पत्नी, ठीक है। अब ये है तो यहां अपने को ये ध्यान रखना है कि ये कथन किससे संबंधित है, ये सभी साथी उत्तर दे रहे हैं। यहां अपने को ये ध्यान रखना है कि यहां सभी साथी उत्तर दें माल उमादेव। अब देखिए उमादेव का है कि ये तारागढ़ दुर्ग चली गई थी रूठने के बाद। विवाह 1536 में विवाह होता है, तारागढ़ दुर्ग में अधिकांश समय रही थी, ठीक है। जब क्या है कि 1544 के आसपास, 1544 यानी हम कहें कि 1543 लास्ट में, 1543 के अंत में क्या होता है कि चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ है सॉरी तारागढ़ जो है, इस तारागढ़ पर शेरशाह सूरी के आक्रमण की स्थिति बनती है। और शेरशाह सूरी के आक्रमण की स्थिति बनती है तो यहां क्या है कि Maldev को चिंता होती है कि मेरी रानी वहां पे है, तो वो अपने एक दूत को भेजते हैं। दूत का नाम था ईश्वरदान। ईश्वरदान एक चारण था, उस चारण को भेजा कि आप कैसे जाएं, उमादेव को मना के लाएं, क्योंकि वो रूठी हुई हैं और 1536 में रूठी हुई थी, 7 साल हो गए थे रूठे हुए। और उसने कहा था मैं कभी लौट के क्या है जोधपुर नहीं आऊंगी, ये कह के गई थी। अब क्या है कि ये Maldev भेजता है ईश्वरदान को कि आप रानी को मना के लाएं कि यहाँ क्या हो गया है, यहाँ शेरशाह सूरी के आक्रमण की स्थिति बन गई है। तो वो ईश्वरदान इनके पास जाता है, रानी मान जाती है और रानी को लेकर वो वापस मारवाड़ की ओर लौट रहा होता है। लौट रहा होता है जब इस बात का पता Maldev की अन्य रानियों को लगता है, तो Maldev की अन्य रानियों को लगता है कि इतने साल से रूठी हुई रानी आएगी तो उसकी पद और प्रतिष्ठा राजा की नजरों में बढ़ेगी और हमारी इमेज गिरेगी, हमारा सम्मान कम होगा, उसका सम्मान अधिक किया जाएगा, तो क्यों न हम उसको आने नहीं दे। तो अब रानियां क्या है, आशा बारठ नाम के एक चारण को भेजती है कि आप उस रानी में क्या करो, उमादेवी में स्वाभिमान जगाओ। तब वो आशा बारठ है वो इनके पास जाता है और ये दोहा बोलता है कि मां न रखे तो पीव तजे, यानी मां मान रखेंगे तो आपके पैर हैं वो समान योग्य होंगे, या कहने आपके आपका सम्मान किया जाएगा। पीव तजे तजमान, दोए गेंद न बंधी, अगर दो, दोनों तरह से दोनों ही बात ना हो तो एक हमें ठान, यानी एक तरफा निर्णय होना चाहिए, कुछ इस तरह का ये कथन है मारवाड़ी में है, यानी उसमें स्वाभिमान जगाने की कोशिश की। और ये हुआ साथियों कि यहाँ रानी में स्वाभिमान जाग गया।
अब जाग गया तो रानी ने वहीं क्या है जोधपुर लौटने से इनकार कर दिया और रानी फिर गुंदोज पाली में जो Maldev का सबसे बड़ा पुत्र रहता था उसके पास चली गई और आजीवन वहीं रही। पंद्रह में जब Maldev की मृत्यु होती है तो Maldev की पगड़ी के साथ वो सती हो जाती है। कौन? उमादेव। ये जैसलमेर के राजा राव लूणकर्ण की बेटी थी, Maldev की पत्नी। अगला क्वेश्चन देखेंगे साथियों, Maldev से संबंधित कथन है। Maldev ने Maldev से संबंधित कथन ये थोड़ा सा सही नहीं बना। Maldev से संबंधित यहां सत्य या असत्य आएगा, चलो एक बार देखते हैं क्या है। Maldev राठ Maldev राठौड़ ने गंगा के शासनकाल में खानवा युद्ध में भाग लिया था, सही है। मेवाड़ पर गुजरात सुल्तान बहादुर शाह के आक्रमण के समय राणा विक्रमादित्य का सहयोग किया था। Maldev ने झाली रानी झाली रानी स्वरूप दे के कहने पर अपने छोटे व दूसरे पुत्र राव Chandersain को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था, ये भी सही है। यानी ये सारे के सारे सही है। तो ये यहां लिखिए कि Maldev से संबंधित सत्य कथन है, सत्य कथन है। सत्य कथन कौन से हैं? तो ये सारे के सारे कथन Maldev से संबंधित सत्य हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से असंगत है। अब देखिए इसमें थोड़ी सी मिसप्रिंट हुई है, आप थोड़ा सा इसको सही कर लीजिएगा, इस तरह से कर लीजिएगा, ठीक है। असंगत है, Maldev राठौड़ हैं, ये पंद्रह सौ इकतीस से बासठ तक रहे हैं, ये सही है। Maharana Pratap पंद्रह सौ बहत्तर से सतानवे रहे हैं। राव Chandersain पंद्रह सौ बासठ से पंद्रह सौ इक्यासी तक रहे हैं। इनमें से कोई नहीं, ये हमारा उत्तर रहेगा, क्योंकि यहाँ क्या है कि सारे संगत है, असंगत कोई नहीं है। हालांकि हमने एक नंबर में मिसप्रिंट हुआ है, पर हमारा ऐप में उत्तर माना गया है, इसलिए उसको हमने रखा है ताकि सही तरीके से हम उत्तर दे पाए। मारवाड़ के राव Chandersain ने मुगलों से संघर्ष के लिए किस स्थान पर सेना संगठित की? राव Chandersain है मुगलों से संघर्ष के लिए कहां सेना संगठित करते हैं? भाद्राजून में, लोहावट में, खरातल में या काणुजा में? तो ये अपने को ध्यान रखना है। राव Chandersain है, इनको पंद्रह में मुगल कह के निकाल देते हैं जोधपुर से। इसके बाद ये भाद्राजून रहते हैं। भाद्राजून जालोर दुर्ग में ये सेना संगठित करते हैं और आजीवन मुगलों से संघर्ष करते रहते हैं। कभी भी ये कह कि बाद में जोधपुर लौट के नहीं जाते, ये अपना जीवन पहाड़ों और जंगलों में बिताते हैं। पहाड़ों और जंगलों में बिताने वाला पहला राजा यही माना जाता है, राव Chandersain. मुगल विरोधी कार्रवाई की दृष्टि से दृष्टि के कारण किस इतिहासकार ने राव Chandersain की तुलना Maharana Pratap से की है? अबुल फजल ने, बदायूनी ने, विश्वेश्वर नाथ रेऊ ने या फरिश्ता ने? अब देखिए राव Chandersain को क्या कहा जाता है? प्रताप से तुलना वाली बात करते हैं हम, इनको कहा जाता है प्रताप का अग्रगामी।
प्रताप का क्या कहते हैं? अग्रगामी कहते हैं। इनको कहा जाता है मारवाड़ का प्रताप। ये उपनाम है इनके, मारवाड़ का प्रताप। प्रताप कहां के हुए थे? मेवाड़ के। तो ये कहा जाता है, ये तुलना किस व्यक्ति ने की है, कौन करता है? ये करते हैं विश्वेश्वर नाथ रेऊ। और विश्वेश्वर नाथ रेऊ हैं, इनकी प्रसिद्ध रचना है मारवाड़ का इतिहास। मारवाड़ का इतिहास, इनकी बहुत सी रचनाएं हैं विश्वेश्वर नाथ रेऊ की। इसमें coins of Marwar, coins of Marwar, Rathore Durgadas, Rathore Durgadas a well known personality, ये इनकी रचना है। और भी बहुत सी रचनाएं हैं, glimpse glimpses of Marwar and glorious Rathore. इसके अलावा इन्होंने प्राचीन भारत के राजवंश लिखा है, History ऑफ राष्ट्रकूट लिखी है, राष्ट्रकूटों का इतिहास लिखा है। विश्वेंद्र विश्वेश्वर नाथ रेऊ है, ये क्या है कि जोधपुर में थे, ये अपने को ध्यान रखना है, जोधपुर के प्रसिद्ध इतिहासकार थे। मारवाड़ का पहला पितृहंता पुत्र, पितृहंता पुत्र यानी पितृहंता का मतलब क्या हो गया? पितृहंता यानी अपने पिता की हत्या करने वाला। मोटा राजा उदय सिंह, राव जोधा राठौड़, राव Chandersain, राव Maldev राठौड़। अब देखिए मारवाड़ के पितृहंता है, ये अपने को ध्यान रखना है कि मारवाड़ में दो पितृहंता हुए। मारवाड़ के पितृहंता यानी अपने पिता की हत्या करने वाले मारवाड़ के लोग कितने हुए हैं? दो हुए हैं, ये अपने को ध्यान रखना है। पहला कौन सा हुआ है? पहला हुआ है Maldev. Maldev Maldev ने क्या किया? 1531 ईस्वी में अपने पिता, इनके पिता कौन थे? राव गंगा, राव गंगा की हत्या की। राव गंगा है ये मेहरानगढ़ दुर्ग में क्या है, अफीम खाकर और एक खिड़की में हवा में बैठे थे और इन्होंने खिड़की से धक्का देके और उनको महल से नीचे गिरा दिया, जिससे गिरते ही उनकी मृत्यु हो गई। और दूसरे व्यक्ति हुए हैं, वो हुए हैं कौन? बख्त सिंह। और बख्त सिंह है ये क्या करते हैं, 1724 ईस्वी में अपने पिता कौन है? अजीत सिंह।
अजीत सिंह की हत्या की। बख्श सिंह ने क्या किया? अजीत सिंह की हत्या की। ये अपने को ध्यान रख लेना है साथियों, ये अजीत सिंह की हत्या करते हैं। तो यहाँ जो हमारा उत्तर रहेगा मित्रों, यहाँ हमारा उत्तर क्या रहेगा? राव Maldev राठौड़। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे। राव Chandersain ने जैसलमेर की किस शासक, शासक से आर्थिक सहायता मांगी थी? हरराय भाटी से, मूलराज भाटी से, राव लूणकरण भाटी से या शालीवाहन भाटी से? ये हमें बताना है राव Chandersain ने जैसलमेर के किस शासक थे, किस शासक से? तो ये कौन है? हरराय भाटी है। और इनको क्या है? पोकरण का दुर्ग, पोकरण का दुर्ग है, का दुर्ग ये मारवाड़ के पास था। दुर्ग एक लाख रुपए में बेचा, एक लाख रुपए में Chandersain ने बेचा। किनको दिया? हरराय भाटी को दिया। Chandersain ने बेचा था और इनसे आर्थिक सहायता भी मांगी थी। ये अपने को ध्यान रख लेना। अगला क्वेश्चन देखेंगे। राव Maldev राठौड़ ने मारवाड़ के निम्न में से कौन से दुर्ग नहीं बनाए? हाँ जी, राव Maldev राठौड़ ने मारवाड़ में निम्न में से कौन से दुर्ग, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है क्वेश्चन कि नहीं बनाए थे, तो ये थोड़ा सा इसको देखना पड़ेगा अपने को। नहीं नहीं ये बनाए थे, ये होना चाहिए। क्या किए थे? दुर्ग कौन से बनाए थे? तो ये मालकोट का दुर्ग है, ये बनाया था। सोजत का दुर्ग है, हालांकि ये पुनर्निर्माण इसका किया था, पोकरण का किया था। इसमें सभी क्या आएगा? उक्त सभी आएगा। चार नंबर उत्तर रहेगा इसका। हाँ जी, चार नंबर इसका उत्तर रहेगा, ये अपने को ध्यान रख लेना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे मित्रों कि अकबर के द्वारा जब नागौर दरबार का आयोजन किया गया तो उस समय मारवाड़ का शासक कौन था? नागौर दरबार का आयोजन अकबर के द्वारा कब किया जाता है? पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में किया जाता है। पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में अकबर ने नागौर में दरबार आयोजित किया। क्यों किया? उद्देश्य क्या था? उद्देश्य था मारवाड़ के जो शासक है, राजपूत शासक, उनको अपने अधीन लाना, और इसमें अधिकांश शासक आगे थे। इस समय मारवाड़ का शासक राव Chandersain था, वो इस दरबार में आया था, परंतु अकबर की अधीनता उसने स्वीकार नहीं की थी। ये अपने को ध्यान रखना है साथियों। ये क्या है? ये हमारे कुछ एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे टेस्ट नंबर तीन के। अब टेस्ट नंबर चार के लिए तैयारी करके आए, और जिन्होंने टेस्ट नहीं दिए ऐप में जाके, वो ऐप में दे दे, और ऐप में ही आपको क्या है कि ये पीडीएफ अपलोड भी हो जाएगी स्टडी मटेरियल वाले ऑप्शन में, तो वहां आप देख सकते हैं। ठीक है साथियों, आज की क्लास में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।